सब्सक्राइब करें हमारा चैनल पर एंहेंसिंग यूर नॉलेज और प्रेश दे बेल आइकन फॉर लेटिस्ट अपडेट यूर चैनल कटली सोनी अंधिस सोनी सिंग फ्रेंट एक बहुत बड़ा न्यूज आ रहा है जिस न्यूज के बारे में आप लोग भी पहले से सुनते आ रहे थे लेकिन अब हमारे जो सिक्षा मंतरियों जो एजूकेशन मिनिस्टर है उन्होंने इसके घोशना भी कर दी है दि गोशना कर दी गई है उन्होंने कहा है कि जो लोग ग्रेजुएशन कर चुके हैं यह जो फाइनल यर में उनके लिए अभी रास्ता खुला हुआ है फाइव यहर्स तक यह जो बीएड है टू यहर्स का इसको बंद नहीं किया जाएगा फाइव यहर्स तक डीलेट बीटीस यह सब को रखा जाएगा जिससे कि उनका आगे फाइव यहर्स में कम्प्लीट हो जाए अदर्वाइस वो लोग फिर कर नहीं पाएंगे इसलिए यह जो नियम है बट जो इस्टूडेंट नियू आ रहे हैं 2019 से जो ग्रेजुएशन में आ रहे हैं और एडमिशन ले रहे है उनके लिए मस्ट हो जाएगा अगर वो टीचिंग लाइन में जाना चाहते हैं तो उनके लिए पुराना जो फॉर्मेट है वो फॉलो नहीं होगा उनको यही फॉर्मेट फॉलो करना परेगा यह करने का रीजन बस इतना ही है कि टाइम भी बचेगा इस्टूरेंस का फिर बचेगा और साथ साथ उनका कम्प्लीट भी हो जाएगा बी एड़ प्लस ग्रेजुएशन और जो जो ग्रेजुएशन करके बीएड करना अलग से चाहते थे जह त्री यर्स उसमें डालते थे टू यर्स वहां डालते थे फाइव यर्स होता था उसको कंबाइन करके फोर कर दिया गया है तो यह न्यूस जो है कि बीएड जो है टूथाउसन नाइटीन से बीएड डीलेट बीटीसी यह सारे को हटा कर एक बीएड ग्रेजुएशन प्लस बीएड कर दिया जाएगा जो कि फोर यर्स का होगा तो फ्रेंड्स आप लोगो पता है यह बहुत ही लेट कमपलेशन का ठीक है फ्रेंड्स तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जितना हो सकता है उतना शेर कीजिए फिर मिलती हूं दूसरे वीडियो के साथ तब तक के लिए हैव अनाइस टेइ